कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC e pathshala classes को और करें अपने CGPSC and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं अध्याय 9 खनिज। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर हम बात करें इस साल हुए कुछ एग्जाम की, तो इस साल यानी कि पिछले जो कुछ एग्जाम हुए, दो तीन एग्जाम हुए, उसमें अगर छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण से कोई क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो उसमें मुख्य रूप से फोकस रहा है आपके इसी खनिज वाले टॉपिक में। तो काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान समझते हुए चलिएगा। इससे सिंगल वन लाइनर क्वेश्चन ही बनते हैं और साथ ही साथ कथन आधारित प्रश्न भी इससे पूछे जाते हैं। ठीक, देखिए अध्याय 9 खनिज। सबसे पहले खनन तथा उत्खनन क्षेत्र का जीएसडीपी यानी कि छत्तीसगढ़ राज्य सकल घरेलू उत्पाद में भागीदारी 2021-22 स्थिर कीमतों पर। स्थिर कीमत क्या होते हैं, प्रचलित कीमत क्या होते हैं, हम पिछले दो तीन क्लास में से डिस्कस कर चुके हैं। आपके अध्याय 3 और अध्याय 5 में आपको डिटेल बताया मैंने कि स्थिर कीमत क्या होता है और प्रचलित कीमत क्या होता है। तो देखिए, खनन तथा उत्खनन क्षेत्र का छत्तीसगढ़ के जीएसडीपी में भागीदारी स्थिर कीमतों पर यह रही 26,544 करोड़ रुपए, यानी कि छत्तीसगढ़ के कुल जीएसडीपी का 26,544 करोड़ रुपए आपके खनन तथा उत्खनन क्षेत्र से प्राप्त हुआ। ठीक, अगर हम इसे प्रतिशत वृद्धि की बात करें, प्रतिशत वृद्धि यानी कि पिछले वर्ष की तुलना में, यहां पे 2021-22 है तो 2020-21 की तुलना में इस खनन तथा उत्खनन क्षेत्र में वृद्धि अनुमानित रही आपके 17.23% यानी कि 17.23%। ठीक, अगर हम प्रतिशत भागीदारी की बात करें, 2021-22 के छत्तीसगढ़ के कुल जीएसडीपी में खनन तथा उत्खनन क्षेत्र की प्रतिशत भागीदारी अनुमानित रही 10.36% यानी कि 10.36%। हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है, सभी को अच्छे से याद करिएगा। देखिए, खनन तथा उत्खनन क्षेत्र का छत्तीसगढ़ के कुल जीएसडीपी का लगभग 26,544 करोड़ रुपए खनन तथा उत्खनन क्षेत्र से प्राप्त होता है, जिसमें पिछले वर्ष की तुलना में यानी कि 2020-21 की तुलना में आपका 2021-22 में इसमें 17.23% यानी कि 17.23% की वृद्धि दर्ज की गई है। और प्रतिशत भागीदारी की बात करें तो 2021-22 के छत्तीसगढ़ के कुल जीएसडीपी में इस खनन तथा उत्खनन क्षेत्र की भागीदारी 10.36% यानी कि 10.36% अनुमानित है। इंपॉर्टेंट है। ठीक, अब देखिए कुछ मुख्य बिंदु पर चर्चा करेंगे जो कि सिंगल वन लाइनर क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में। जैसे कि पहले नंबर पर है आपके वित्तीय वर्ष 2020-21 में छत्तीसगढ़ में खनिजों से प्राप्त राजस्व आय 5517 करोड़ रुपए तथा वित्तीय वर्ष 2019-20 में छत्तीसगढ़ में खनिजों से प्राप्त राजस्व आय 6195 करोड़ रुपए रहा। इंपॉर्टेंट है, ये दो बार का क्वेश्चन बना हुआ है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, इसमें 2020-21 लिखा हुआ है, 21-22 के आंकड़े नहीं है, इसमें 2020-21 के आंकड़े आपको पढ़ने हैं। वित्तीय वर्ष 2020-21 में छत्तीसगढ़ में खनिजों से, खनिजों से का मतलब हमारे यहां खनिज कौन कौन से उत्खनन होते हैं, लौह अयस्क, कोयला, चूना पत्थर, डोलोमाइट, बॉक्साइट, टीन, ये सभी के सभी खनिज है। तो इन खनिजों को बेच करके सरकार को जो इनकम हुई वो रहा आपका पचपन सत्रह करोड़ रुपए, ठीक है, यानी कि 5517, पचपन सत्रह करोड़ रुपए ये रहा 2020-21 में। अगर उसके पहले के वर्ष की बात करें 2019-20 में छत्तीसगढ़ में खनिजों से प्राप्त राजस्व आय रहा इकसठ पंचानवे करोड़ रुपए। दोनों के दोनों आंकड़े आपको याद रखने हैं, यानी कि खनिजों को बेच करके जो सरकार को इनकम जनरेट हुआ, ठीक। अब देखिए, वित्तीय वर्ष 2020-21 में छत्तीसगढ़ में उत्पादित खनिजों का मूल्य देश के कुल खनिज मूल्य का 17.69% है। यह साल भर होने वाले किसी न किसी एग्जाम का एक न एक क्वेश्चन बनता है, सिंगल वन लाइनर या कथन आधारित प्रश्न बनता है। देखिए इसमें क्या बोला जा रहा है, छत्तीसगढ़ में उत्पादित होने वाले खनिजों का कुल मूल्य, यानी कि छत्तीसगढ़ में जो खनिज उत्पादित होते हैं उसकी जो कुल कीमत है, उसका जो कुल मूल्य है, वो पूरे देश में, पूरे देश के विभिन्न राज्यों से उत्पादित होने वाले कुल खनिज मूल्य का 17.69% यानी कि 17.69% हमारे छत्तीसगढ़ से प्राप्त होता है इंडिया को, ठीक है। तो ये आंकड़ा भी इंपॉर्टेंट है। छत्तीसगढ़ में उत्पादित कुल खनिज मूल्य का, कुल खनिज मूल्य देश के कुल खनिज मूल्य का जो है आपके 17.69% यानी कि 17.69% अनुमानित है। नेक्स्ट देखिए, छत्तीसगढ़ का कुल राजस्व, छत्तीसगढ़ के कुल राजस्व आय का लगभग 27% राजस्व खनिजों के दोहन से, यहां पे ध्यान दीजिएगा, खनिजों के दोहन से खनिज राजस्व के रूप में प्राप्त होता है। खनिजों के दोहन से का मतलब यानी कि उस खनिज का उत्खनन तो सरकार करती है और दोहन का मतलब उस खनिजों का उपयोग भी करती है, यानी कि कोयला को उत्खनन करके सरकार ने बेचा तो उससे भी सरकार को इनकम होगा, यहां तक कि उस कोयले को जला करके थर्मल पावर प्लांट में बिजली बनाएगी और उससे जो इनकम होगा वो भी इसके अंतर्गत काउंट होगा, ठीक है। तो ये क्या है, यहां बोला क्या जा रहा है, खनिजों के दोहन से, खनिजों के दोहन से का मतलब खनिजों का उपयोग करके, ठीक। और ये आंकड़ा ना पिछले 4-5 साल से चेंज नहीं हुआ है। इसमें क्या बोला जा रहा है कि छत्तीसगढ़ को जो कुल राजस्व आय होती है, इसमें किसी एक सेक्टर को स्पेसिफाई नहीं किया गया है। छत्तीसगढ़ सरकार को कहीं से भी, कहीं से भी जो आपकी राजस्व आय हो रही है और कुल जो पैसा इकट्ठा हो रहा है सरकार को, तो उस सरकार के पास इकट्ठे होने वाले पैसे का 27% पैसा आपके खनिजों के दोहन से प्राप्त होता है, यानी कि एक चौथाई से भी ज्यादा, ठीक है, एक चौथाई से भी ज्यादा। हमारा छत्तीसगढ़ जो है खनिज संसाधन से भरपूर है, ठीक है। तो यहां पर जो है छत्तीसगढ़ सरकार को जो कुल कुल राजस्व आय की प्राप्त हो, प्राप्ति हो रही है, यहां पे खनिज राजस्व की बात नहीं हो रही है, कुल राजस्व आय यानी कि सरकार को जितना भी इनकम होता है उसमें से 27% जो राजस्व है वो खनिजों के दोहन से खनिज राजस्व के रूप में प्राप्त होता है। कथन आधारित प्रश्न का आपका स्टेटमेंट बनता है और सिंगल वन लाइनर क्वेश्चन ही बनता है, और ये आंकड़ा पिछले 3-4 सालों से चेंज नहीं हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, कुल राजस्व आय में मुख्य खनिज का हिस्सा 95% जबकि गौण खनिज का हिस्सा 5% है। अब ये मुख्य खनिज क्या होते हैं और गौण खनिज क्या होते हैं इसे आगे मैं बताऊंगा। ठीक है, मुख्य खनिज देखिए, चलिए ठीक है यही बता देता हूं मुख्य खनिज क्या होता है। मुख्य खनिज यानी कि ऐसे खनिज संसाधन जो हमारे छत्तीसगढ़ में उनका भंडारण बहुत ज्यादा है तथा उसका उत्पादन करके सरकार को सर्वाधिक राजस्व की प्राप्ति होती है, तो वो मुख्य खनिज कहलाते हैं। अब ऐसा नहीं कि कोई खनिज छत्तीसगढ़ का मुख्य खनिज है तो जरूरी नहीं कि वही खनिज दूसरे राज्य का भी मुख्य खनिज होगा। भंडारण और उत्पादन के ऊपर निर्धारित होता है कि कौन सा खनिज किसी राज्य का मुख्य खनिज है। जैसे कि अगर हम बात करें आपके मध्य प्रदेश का, मध्य प्रदेश में एक स्थान है पन्ना, जहां पे मिलता है हीरा। ठीक है, हीरा के लिए फेमस है काफी आपका पन्ना या पन्ना मध्य प्रदेश। वैसे ही आपका कर्नाटक में जो कोलार माइंस है जहां से गोल्ड उत्पादित होता है, सोना उत्पादित होता है, तो कर्नाटक का मुख्य खनिज है सोना। लेकिन हमारे छत्तीसगढ़ का मुख्य खनिज सोना है क्या? नहीं, क्योंकि हमारे छत्तीसगढ़ में सोना का उतना भंडारण है ही नहीं। हमारे छत्तीसगढ़ के लिए सोना गौण खनिज है, जबकि कर्नाटक के लिए सोना मुख्य खनिज है। हमारे छत्तीसगढ़ के लिए हीरा गौण खनिज है, जबकि मध्य प्रदेश के लिए जो आपका हीरा क्या है, मुख्य खनिज है। तो ये डिपेंड करता है भंडारण और उत्पादन के ऊपर। अगर हम बात करें हमारे छत्तीसगढ़ की मुख्य खनिज की, तो छत्तीसगढ़ मुख्य खनिज कौन कौन से है? कोयला सर्वाधिक भंडारण है, ठीक है, गोंडवाना शैल समूह में। उसके अलावा लौह अयस्क, इसका भी सर्वाधिक भंडारण है बैलाडीला की पहाड़ी में। चूना पत्थर, पूरा छत्तीसगढ़ का मैदान चूना पत्थर से भंडारित है, ठीक है। इसके अलावा जो है आपका टीन, हमारा जो छत्तीसगढ़ है पूरे भारत भर में अकेला एक टीन का प्रोड्यूसर है, उत्पादक उत्पादक राज्य है आपका। तो ये हमारे छत्तीसगढ़ के लिए सभी मुख्य खनिज है। तो ये मुख्य खनिज, तो मुख्य खनिज से सरकार को, आगे हम देखेंगे कौन कौन से हमारे प्रदेश के मुख्य खनिज है। अब मुख्य खनिज से जो है सरकार को पंचानवे प्रतिशत रेवेन्यू जनरेट होता है, जबकि गौण खनिज से सरकार को मात्र पांच प्रतिशत जो है राजस्व की प्राप्ति होती है। यानी कि सरकार को प्राप्त होने वाले कुल राजस्व आय का पंचानवे प्रतिशत राजस्व मुख्य खनिज से, जबकि पांच प्रतिशत राजस्व जो है ये गौण खनिजों से प्राप्त होता है। ठीक, इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखना है, यह भी एक बार का प्रश्न बना हुआ है। ठीक है, सरकार को मुख्य खनिज से, सरकार को प्राप्त होने वाली कुल राजस्व आय का कितना प्रतिशत हिस्सा मुख्य खनिज से प्राप्त होता है, तो पंचानवे परसेंट। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ जिला खनिज संस्थान न्यास। छत्तीसगढ़ जिला खनिज संस्थान न्यास ये अधिसूचित हुआ आपके 22 दिसंबर 2015 को, 22 दिसंबर 2015 को राजपत्र में प्रकाशित हुआ। केंद्र सरकार का है आपका छत्तीसगढ़ जिला खनिज संस्थान न्यास पूरे भारत भर में जहां जहां पर आपके खनिज भंडारित राज्य है वहां पर आपके जिला स्तर पर खनिज संस्थान न्यास बनाए जाते हैं। अब ये है क्या, उसका उद्देश्य क्या है? खनन संक्रियाओं से प्रभावित होने वाले व्यक्तियों एवं क्षेत्र के विकास हेतु जिला खनिज निधि यानी कि डीएमएफ, डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड की व्यवस्था की जाती है, जो कि अब ये देखिए, जो यहां पे डीएमएफ की बात हो रही है यानी कि जिला खनिज निधि की बात हो रही है, ये खनिज रॉयल्टी का 10 से 30% होता है। ठीक है, खनिज रॉयल्टी। अब खनिज रॉयल्टी क्या होता है इसे भी आगे हम देखेंगे। अभी ये समझ लीजिए, खनिजों से प्राप्त होने वाले राजस्व का 10 से 30% होता है। अब इसमें क्या बात किया जा रहा है, खनिज संक्रियाओं से प्रभावित होने वाले व्यक्ति एवं क्षेत्रों के विकास के लिए। खनन संक्रियाओं से मतलब यानी कि जिस स्थान पर सरकार अगर खनन कर रही है, यानी कि वहां से जो है आपका खनिज का उत्खनन कार्य किया जा रहा है, तो उससे आसपास के लोग प्रभावित होंगे। मान लीजिए कोई एक क्षेत्र विशेष है, वहां पर सरकार को पता चल गया कि वहां पर कोयले का भंडारण है और वहां पर पूरा गांव बसा हुआ है, तो सबसे पहले उस गांव के लोगों को दूसरे जगह स्थापित किया जाएगा, यानी कि प्रतिस्थापित, उन्हें ट्रांसफर करके दूसरे जगह बसाया जाएगा। अगर मान लीजिए उस गांव के समीप में ही उत्खनन हो रहा है तो उत्खनन से क्या होगा, प्रदूषण होगा। ठीक है, तो उन्हें प्रदूषण से बचाने के लिए पेड़ पौधे लगाए जाएंगे। ठीक, और वहां के जो बच्चों के पढ़ाई के लिए, उनके शिक्षा के लिए, वहां पे जो परिवहन के लिए, उसके उसे हर तरीके से उस क्षेत्र को विकसित किया जाएगा। तो खनन संक्रियाओं से जो भी व्यक्ति या जो भी क्षेत्र प्रभावित हो रहे हैं तो उनके विकास के लिए लाया गया है कॉन्सेप्ट आपके जिला खनिज संस्थान न्यास। पूरे भारत भर में जिस जिस स्थान पर आपके खनिज का उत्खनन होता है और उससे अगर कोई क्षेत्र प्रभावित हो रहा है तो उनके विकास के लिए फंड बनाया जाता है, जो कि सरकार को अगर खनिज से कुछ रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, कोई आय हो रही है, तो उसका 10 से 30% हिस्सा उस क्षेत्र के विकास के लिए लगाया जाएगा। ठीक, अब देखिए इसकी स्थापना जो है ये प्रधानमंत्री खनिज क्षेत्र कल्याण योजना के अंतर्गत किया गया है और ये छत्तीसगढ़ के 28 जिलों में ये आपका लागू है, यानी कि ये आपके स्थापित है छत्तीसगढ़ खनिज संस्थान न्यास। अब देखिए छत्तीसगढ़ में अभी कितने जिले बने हैं, क्या जिले बने हैं, अभी इसका कोई भी हम इस पर डिस्कस नहीं करेंगे। अभी जो बाद में 5 जिले बनने वाले थे, यानी कि मनेन्द्रगढ़ और एक है आपका सक्ती, सारंगढ़, बिलाईगढ़, खैरागढ़, छुईखदान, गंडई, ठीक है, और मोहला मानपुर, अंबागढ़ चौकी, ये केवल अभी कागजों पर है, अभी ये अस्तित्व में आए नहीं है। अभी इसमें जो है जो अधिसूचना जारी हुआ था ये केवल दावा आपत्ति से संबंधित, इनकी सीमाओं के दावा आपत्ति से संबंधित अधिसूचना जारी हुआ है, लेकिन अभी ये अस्तित्व में आ चुके हैं, यानी ये सृजित हो गए, ये गठित हो गए हैं, ऐसा कोई भी नोटिफिकेशन आया नहीं है। अगर हम बात करें इकोनॉमिक सर्वे की तो उसमें छत्तीसगढ़ के 28 के 28 जिलों में, क्योंकि हर जिले में कोई ना कोई आपको खनिज संसाधन मिल ही मिल ही जाता है, तो हर एक जिले में जो है प्रदेश के 28 जिले में, यानी कि गोरेला पेंड्रा मरवाही 28वां जिला है, तो प्रदेश के 28 जिलों में आपके छत्तीसगढ़ जिला खनिज संस्थान न्यास की स्थापना हो चुकी है। अगर हम कुछ अन्य फैक्ट की बात करें, जैसे कि छत्तीसगढ़ खनिज विकास निगम सीएमडीसी।
इससे प्रश्न आता है, ठीक है। CMDC Chhattisgarh minerals development corporation, इसका गठन हुआ था आपका 7 जून 2001 को। इंपॉर्टेंट है ये निगम, ऐसे निगम जैसे आपका छत्तीसगढ़ विद्युत निगम, छत्तीसगढ़ वन विकास निगम, तो ऐसे निगम से ना थोड़े क्वेश्चन बनते हैं, तो ध्यान दीजिएगा। छत्तीसगढ़ खनिज विकास निगम यानी कि छत्तीसगढ़ मिनरल्स डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, इसका गठन हुआ था 7 जून 2001 को। जबकि आपके इस इसके भवन को, खनिज भवन को कहा जाता है हमारे प्रदेश में, इसका नाम दिया गया खनिज भवन को सोना खान। सोना खान जो कि एक क्षेत्र भी है आपके बलौदा बाजार में, ठीक है। तो इसके भवन को, खनिज भवन को नाम दिया गया है आपका सोना खान। और हमारे प्रदेश के खनिज मंत्री कौन है पूछा जाए तो वो है आपके मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, ठीक। छत्तीसगढ़ के खनिज मंत्री कौन है पूछा जाए तो कौन है? मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, ठीक है। खनिज मंत्री का मतलब जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारे प्रदेश में जो है कैबिनेट मंत्रियों की संख्या, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल सहित कैबिनेट मंत्रियों की संख्या है टोटल आपकी तेरह। यानी कि हमारे प्रदेश में जो अलग अलग विभाग है, कृषि विभाग, खनिज विभाग, स्वास्थ्य विभाग, पंचायत विभाग, ये जो है इन तेरह मंत्रियों के मध्य इन विभागों का बंटवारा किया गया है। तो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के अंडर में ये खनिज मंत्रालय भी आता है, ठीक है, खनिज विभाग भी आता है। तो हमारे प्रदेश के जो आपका खनिज विभाग है वो किस मंत्री के अंतर्गत आता है पूछा जाए तो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के अंतर्गत आता है ये खनिज मंत्रालय। काफी इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। अगर बात किया जाए कि छत्तीसगढ़ खनिज विकास निगम के अध्यक्ष कौन है तो अध्यक्ष है श्री गिरीश देवांगन। कौन है अध्यक्ष? श्री गिरीश देवांगन जो है इस सीएमडीसी के वर्तमान में अध्यक्ष है। अब देखिए, खनन तथा उत्खनन क्षेत्र में छत्तीसगढ़ की स्थिति की अगर हम बात करें तो छत्तीसगढ़ का देश में स्थान खनिज के उत्पादन मूल्य के मामले में सेकंड स्थान पर है, ठीक है। बुक में कई जगह जो है आपका थर्ड लिखा गया है, उस थर्ड को करेक्ट कीजिएगा। करंट अफेयर के बुक के भी फ्रंट पेज में जो है इसका करेक्शन वहां पे भी हमने पेस्ट किया हुआ है, वहां से जो है इकोनॉमिक सर्वे के बुक के करेक्शन को करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, आपका खनन तथा छत्तीसगढ़ का देश में खनिज उत्पादन मूल्य में कितना, कौन सा स्थान है? सेकंड स्थान है पूरे देश में। आगे हम देखेंगे चार्ट में। और सर्वाधिक खनिज राजस्व कहां से प्राप्त होता है, किस खनिज से प्राप्त होता है पूछा जाए तो वो प्राप्त होता है आपके कोयला से, ठीक है। हमारे प्रदेश में मुख्य खनिज कौन कौन से है? वो है आपके लौह अयस्क, कोयला, चूना पत्थर, टीन, ये आपके मुख्य खनिज है। तो हमारे प्रदेश में जो आपका, हमारे प्रदेश में सर्वाधिक राजस्व यानी कि सर्वाधिक इनकम सरकार को कौन से खनिज से प्राप्त होती है पूछा जाए तो कौन से खनिज से प्राप्त होती है? कोयले को बेच करके, ठीक है। जबकि सर्वाधिक खनिज राजस्व प्राप्त करने वाला जिला कौन सा है? वो है आपका कोरबा, क्योंकि कोरबा में ही बहुत सारे माइंस है आपके कोयला का। कोयला जो कि सर्वाधिक खनिज राजस्व प्राप्त करता है और कोयले का सर्वाधिक माइंस कहां पर है, यह भी मौजूद है आपके कोरबा में, ठीक है। और वहीं पर सर्वाधिक प्रोडक्शन होता है, कोयले का उत्पादन होता है। तो हमारे प्रदेश के सभी जिलों में आपका कोरबा जिला जो है वो आपका सर्वाधिक खनिज राजस्व देता है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, ये देखिए अभी जो हमने बात किया कि हमारा छत्तीसगढ़ सेकंड पोजीशन पर है, इसका एक यहां पर पाई चार्ट बना हुआ है। राष्ट्रीय खनिज उत्पादन मूल्य में राज्यों की भागीदारी 2020-21, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो कि मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के एनुअल रिपोर्ट से लिया गया है 2021-22 के। देखिए यहां पर स्थिति दिया गया है, रैंक दिया गया है। सबसे पहले नंबर पर अगर हम बात करें उड़ीसा, जो कि देश के कुल आपके जहां क्या लिखा हुआ राष्ट्रीय खनिज उत्पादन मूल्य में, यानी कि जो देश में जो खनिजों का जो उत्पादन होता है, जो उसका कुल मूल्य है, उस मामले में उड़ीसा पहले नंबर पर है। देश में उत्पादित होने वाले कुल खनिज मूल्य का चालीस, 47.20% जो है ये उड़ीसा से प्राप्त होता है, जबकि छत्तीसगढ़ से 16.20% प्राप्त होता है, कर्नाटक से 14.31% प्राप्त होता है, राजस्थान से 11.00% प्राप्त होता है, झारखंड से 4.5%, मध्य प्रदेश से 3.34 और अन्य राज्यों से जो है 6.46% प्राप्त होता है। ध्यान दीजिएगा, हमारा जो छत्तीसगढ़ है, हमारा छत्तीसगढ़ सेकंड पोजीशन पर है। किसमें? देश छत्तीसगढ़ जो है ये देश, देश में स्थान खनिज उत्पादन मूल्य में, खनिज उत्पादन मूल्य में छत्तीसगढ़ जो है ये सेकंड स्थान पर है। देखिए यहां पर जो है आपका पाई डायग्राम भी बना हुआ है, ये आपको इकोनॉमिक सर्वे के बुक में भी नहीं मिलेगा। जो गवर्नमेंट की जो ऑफिशियल इकोनॉमिक सर्वे की बुक आती है उसमें भी ऐसा डायग्राम बना के नहीं समझाया जाता। ये सारा जो है इससे बनाया गया है मेरे द्वारा, ठीक है। जो हमारी इकोनॉमिक सर्वे की बुक है उसमें भी बहुत सी एक्स्ट्रा चीजें एड ऑन किया जाता है, ठीक, क्योंकि ताकि चीजें जो है आपको अच्छे तरीके से आसानी से समझ में आए, टेबुलेशन फॉर्म में समझाया जाता है। वो सारे टेबल जो है अगर आप गवर्नमेंट के ऑफिशियल इकोनॉमिक सर्वे को देखेंगे लगभग साढ़े तीन सौ चार सौ पेज का रहता है, उसके उसमें पूरा थ्योरी दिया हुआ है, ये समझाने के दृष्टिकोण से ये सारा चीज बनाया जाता है, ठीक है। देखिए अगर हम बात करें तो लगभग 47.2% छत्तीस पूरे पूरे देश का लगभग आपके 47.2% जो है ये खनिज का उत्पादन अकेले उड़ीसा से हो रहा है, जबकि हमारा छत्तीसगढ़ जो है ये सेकंड स्थान पर है, यानी कि दूसरे स्थान पर है 16.2% के साथ। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ये आपका स्टेट गवर्नमेंट का रिपोर्ट नहीं है, ये जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो कि मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के एनुअल रिपोर्ट से डाटा लिया गया है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, हाँ, छत्तीसगढ़ में खनिज उत्पादन, जो मैंने आपको बताया कि छत्तीसगढ़ में मुख्य खनिज क्या होता है, गौण खनिज क्या होता है, ये इसका क्लासिफिकेशन है। ये भी एक साल का प्रश्न बना हुआ था कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मुख्य खनिज नहीं है। उसमें से तीन ऑप्शन इधर में से दिया था, एक आधी ऑप्शन गौण खनिज में से दिया था। तो मुख्य खनिज क्या होता है और गौण खनिज क्या होता है? मुख्य खनिज ऐसे खनिज जिनका भंडारण हमारे छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक है, उत्पादन भी सर्वाधिक होता है और उससे सरकार को सर्वाधिक राजस्व की प्राप्ति होती है, उन्हें उसे जो है आपके मुख्य खनिज के अंतर्गत रखा जाता है। जबकि ऐसे खनिज जिसका हमारे प्रदेश में भंडारण कम है, उसका उत्पादन भी कम होता है और उससे सरकार को बहुत कम राजस्व की प्राप्ति होती है, तो वो कहलाता है आपका गौण खनिज। हमारे प्रदेश के मुख्य खनिज कौन कौन से है? जैसे कि कोयला, लौह अयस्क, चूना पत्थर, बॉक्साइट, टीन, ये सभी के सभी क्या है? मुख्य खनिज है। आया हुआ प्रश्न है ये, ठीक है। ये प्रश्न जो है पिछले साल किसी एक एग्जाम में आया था। प्रश्न पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मुख्य खनिज नहीं है, ठीक। अब देखिए गौण खनिज, गौण खनिज के अंतर्गत डोलोमाइट, क्वार्ट्ज, क्वार्ट्जाइट, Fire clay, corundum, granite, china clay, white clay, पत्थर, फरसी पत्थर, मुरुम, मिट्टी, रेत, ये सभी के सभी जो है गौण खनिज के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका छत्तीसगढ़ सॉरी प्रमुख खनिज भंडारण। ये इंडियन मिनरल्स ईयर बुक 2018 से लिया गया है। यहां पर खनिजों के नाम बताए गए हैं, भंडारण की इकाई, भारत में कितना भंडारण है, भारत के कंपैरिजन में हमारे छत्तीसगढ़ में कितना भंडारण है, और भारत में छत्तीसगढ़ की भागीदारी क्या है। ठीक है, ओवरऑल भारत में जो है ये भंडारण के आधार पर छत्तीसगढ़ में जो है भागीदारी कितनी है ये बताया गया है परसेंटेज पे। तो देखिए कोयला, कोयले का जो भंडारण है ये हमारे छत्तीसगढ़ में है आपका 57206, सत्तावन हजार दो सौ छह मिलियन टन आपके कोयले का भंडारण है। मैं यहां पर आपको केवल छत्तीसगढ़ का भंडारण बताऊंगा, यहां पर आप भारत के भंडारण को देख लीजिएगा, इसे नोट डाउन कर लीजिएगा अगर नोट डाउन करना है तो। इसे ये केवल कंपेयर करने के लिए लिखा गया है। देखिए कोयले का भंडारण हमारे प्रदेश में है संतावन सत्तावन दो सौ छह मिलियन टन। अगर हम चूना पत्थर, अगर हम सॉरी अगर हम लौह अयस्क की बात करें तो लौह अयस्क का भंडारण है हमारे प्रदेश में अड़तालीस अंठावन मिलियन टन। चूना पत्थर का भंडारण है हमारे प्रदेश में दस आठ सौ पांच यानी कि one zero eight zero five million ton ये चूना पत्थर का भंडारण है। डोलोमाइट का भंडारण है हमारे प्रदेश में नौ सौ सत्रह दशमलव सात मिलियन टन। बॉक्साइट का भंडारण है हमारे प्रदेश में एक सौ तिहत्तर दशमलव आठ मिलियन टन। टीन अयस्क का भंडारण है हमारे प्रदेश में उनतीस दशमलव आठ शून्य मिलियन टन। हीरा का भंडारण है हमारे प्रदेश में 1.3 मिलियन कैरेट, कैरेट में है ये। और स्वर्ण का भंडारण है हमारे प्रदेश में 5.5 टन। ठीक है, ये केवल टन में है ये आंकड़ा। इसे जो है आप भारत में, भारत में भंडारण से इसे कंपेयर कर सकते हैं कि भारत के कंपैरिजन में हमारे प्रदेश में कितना भंडारण है। अगर हम बात करें हमारे छत्तीसगढ़ में देश के, देश में उपलब्ध कुल कोयला का फिफ्टी, सॉरी, seventeen point nine three percent, सत्रह दशमलव नौ तीन प्रतिशत आपका कोयला हमारे छत्तीसगढ़ में भंडारित है, यानी कि डिपॉजिट है। अगर हम बात करें लौह अयस्क का, देश में कुल मौज, कुल उपलब्ध आपके लौह अयस्क का 21.60% यानी कि 21.60% लौह अयस्क का भंडारण हमारे छत्तीसगढ़ में है। ठीक, चूना पत्थर, देश में उपलब्ध कुल चूना पत्थर का या देश में भंडारित कुल चूना पत्थर का 5.31% चूना पत्थर हमारे छत्तीसगढ़ में भंडारित है। उसके बाद डोलोमाइट, देश में भंडारित कुल डोलोमाइट का 11% यानी कि 11% डोलोमाइट हमारे छत्तीसगढ़ में भंडारित है। बॉक्साइट, देश में भंडारित कुल बॉक्साइट का 4.46% बॉक्साइट हमारे छत्तीसगढ़ में भंडारित है। टीन अयस्क, देश में भंडारित कुल टीन अयस्क का फिफ्टी, थर्टी फाइव पॉइंट सिक्स जीरो यानी कि पैंतीस दशमलव छह शून्य प्रतिशत हमारे छत्तीसगढ़ में भंडारित है। हीरा, देश में भंडारित कुल हीरे का four point one, four point one zero percent हीरा हमारे छत्तीसगढ़ में भंडारित है। अगर स्वर्ण की बात करें तो देश में भंडारित कुल स्वर्ण का 0.84% यानी कि शून्य दशमलव आठ चार प्रतिशत हमारे छत्तीसगढ़ में आपका स्वर्ण यानी कि गोल्ड भंडारित है। इंपॉर्टेंट है, इस आंकड़े को याद कर लीजिएगा। ये मेंस आंसर राइटिंग में देखिए इस सेक्टर से जो है आपका प्री या व्यापम में क्वेश्चन नहीं बन रहा है काफी समय से, लेकिन ये मेंस आंसर राइटिंग में आपके काम आ सकता है। मेंस आंसर राइटिंग में अगर ये सारे आंकड़ों को आप स्पेसिफाई करेंगे, इस परसेंटेज को स्पेसिफाई करेंगे तो आपके आंसर को एक अच्छा हाईलाइट मिलता है। ठीक, नेक्स्ट देखिए प्रमुख खनिजों का रॉयल्टी दर। जैसे कि मैंने आपको बताया रॉयल्टी क्या होता है, इसे समझ लीजिएगा। हमने भी देखा डीएमएफ में, डीएफ, डीएमएफ की जो राशि है वो कुल रॉयल्टी का 10 से 30% होता है। अब ये रॉयल्टी क्या होता है इसे समझ लीजिए। देखिए रॉयल्टी का मतलब जैसे कि हमारे प्रदेश में जो खनिजों का उत्खनन, खनिजों का उत्खनन दो, दो आपके निगम करते हैं, एक है एनएमडीसी और दूसरा है CMDC. NMDC national minerals development corporation यानी कि राष्ट्रीय खनिज विकास निगम, और दूसरा CMDC Chhattisgarh mineral development corporation. ठीक है, एक आपका एनएमडीसी है, एनएमडीसी, और दूसरा है आपका सीएमडीसी। सीएमडीसी यानी कि छत्तीसगढ़ मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, राष्ट्रीय खनिज विकास निगम, छत्तीसगढ़ खनिज विकास निगम। ये जो है ये आपके केंद्र सरकार की अधिग्रहित कंपनी है, जबकि ये छत्तीसगढ़ राज्य सरकार की अधिग्रहित कंपनी है। आप सभी छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन के अंतर्गत पढ़े होंगे कि जो बैलाडीला की पहाड़ी है, बैलाडीला की पहाड़ी में लौह अयस्क का उत्खनन किसके द्वारा किया जाता है? एनएमडीसी के द्वारा। किसके अधिकृत कंपनी है? केंद्र सरकार की। बैलाडीला से लौह अयस्क का उत्खनन करके वो लो, वो जो लौह अयस्क है वो एक्सपोर्ट किया जाता है पारादीप, पारादीप बंदरगाह के रास्ते जापान एक्सपोर्ट किया जाता है उस लौह अयस्क को। अब हमारे छत्तीसगढ़ की भूमि में कोई केंद्र सरकार की कंपनी आकर के उत्खनन कर रही है और हमारे खनिज संसाधन को दूसरे देश में बेच रही है, तो उससे छत्तीसगढ़ का क्या फायदा? तो इसके एवज में जो एनएमडीसी है इसे रॉयल्टी देना पड़ता है, यानी कि इसमें जो है पूरा मेहनत एनएमडीसी का, उत्खनन के लिए मशीनरी एनएमडीसी की, लेकिन छत्तीसगढ़ के जमीन में आकर के छत्तीसगढ़ के खनिज संसाधनों का उपभोग करने के एवज में उसे छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट को रॉयल्टी देना पड़ता है। तो यह है आपका रॉयल्टी दर। देखिए सबसे ज्यादा जो हमारे प्रदेश में रॉयल्टी प्राप्त होता है, तो सबसे ज्यादा जो रॉयल्टी प्राप्त होता है वो होता है आयरन ओर से, क्योंकि एनएमडीसी जो मैक्सिमम प्रोडक्शन करता है आपके लौह अयस्क का हमारे छत्तीसगढ़ में। तो एनएमडीसी जिस ये आंकड़ा भी बहुत पुराना है, ये आंकड़ा भी चेंज नहीं हुआ है, 2014-15 के बाद ये आंकड़े चेंज नहीं हुए। आयरन ओर में जो है आपका लगभग जो साढ़े चार सौ रुपए, ये सभी के सभी राशि जो है प्रति टन में साढ़े चार सौ रुपए प्रति टन, कोयले की जो रॉयल्टी है वो एक सौ पैंतालीस रुपए प्रति टन, बॉक्साइट की जो रॉयल्टी है वो एक सौ चालीस रुपए प्रति टन, चूना पत्थर की रॉयल्टी है अस्सी रुपए प्रति टन और डोलोमाइट की रॉयल्टी है आपका पचहत्तर रुपए प्रति टन। अब देखिए ये तो हम बात कर रहे हैं सीएमडीसी और एनएमडीसी का कंपैरिजन कर रहे हैं। अगर सीएमडीसी कोई उत्खनन करेगा तो वो आपके राज्य सरकार की अधिग्रहित कंपनी है, अपने ही राज्य की कंपनी है, अपने ही जमीन पर अगर उत्खनन करेगी तो उसे कोई रॉयल्टी नहीं देना पड़ता। लेकिन अगर कोई प्राइवेट सेक्टर की कंपनी है, एनएमडीसी तो केंद्र सरकार की है, लेकिन मान लीजिए कोई प्राइवेट सेक्टर की कंपनी है, उसे अगर कोयले की जरूरत है, वो उत्खनन करना चाहता है तो उसे भी रॉयल्टी देना पड़ेगा। तो ये है आपका रॉयल्टी दर जो कि 2014-15 के आंकड़े है, उसके बाद से चेंज नहीं हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, प्रमुख खनिज उत्पादन 2020-21, 2020-21 के आपके ये आंकड़े हैं। मुख्य खनिज की बात हो रही है, कोयले का। अभी तो हमने इससे पहले भंडारण देखा, अब उत्पादन की अगर हम बात करें तो 2020-21 में कोयले का जो उत्पादन रहा वो रहा पंद्रह चौहत्तर सतहत्तर हजार टन। ये सभी आंकड़े आपके हजार, हजार टन में है। देखिए ऐसे ना याद मत कीजिएगा कि एक लाख संतावन हजार चार सौ सतहत्तर हजार टन, ऐसे याद करने जाएंगे ना तो हमेशा भूल जाएंगे। एक फ्लो में एक आंकड़े के साथ, जैसे दो दो डिजिट में पंद्रह चौहत्तर सतहत्तर हजार टन, इससे क्या याद होता है। और देखिए ये समझने वाला चीज नहीं है, ये रट्टा मारने वाला चीज है, ये कोई इंडियन जीएस नहीं है जो आप इसको समझेंगे। रट्टा मारना है कैसे, पंद्रह चौहत्तर सतहत्तर, पंद्रह चौहत्तर सतहत्तर, दो तीन बार बोलेंगे याद हो जाता है। पंद्रह चौहत्तर सतहत्तर हजार टन, ठीक है। लौह अयस्क, लौह अयस्क का उत्पादन हुआ आपका तीन सात सात शून्य सात, ठीक है, three seven seven zero seven, three seven seven zero seven, three seven seven zero seven, ये जो है आपका हजार टन लौह अयस्क का उत्पादन हुआ। चूना पत्थर के उत्पादन की बात करें तो three double five double seven, three double five double seven ये आपके चूना पत्थर का उत्पादन हुआ। आपका बाक्साइट का उत्पादन सात सौ बीस हजार टन बाक्साइट का उत्पादन हुआ, जबकि टीन का उत्पादन हुआ तेरह हजार, तेरह हजार छह सौ तिहत्तर किलोग्राम। यह आंकड़ा जो है किलोग्राम में है टीन का, इतना किलोग्राम आपका टीन का उत्पादन हुआ 2020-21 में, ठीक है। अगर हम बात करें खनिज राजस्व में अग्रणी जिले, खनिज राजस्व में यानी कि जो मुख्य खनिज है उस मुख्य खनिज का सर्वाधिक उत्पादन करके उससे जो इनकम जनरेट हुआ उसमें कौन सा जिला अग्रणी है। अगर हम बात करें कोयले का, तो कोयले का सर्वाधिक उत्पादन कहां से हो रहा है? कोरबा से, तो कोरबा इसमें अग्रणी है। लौह अयस्क, लौह अयस्क का भंडारण बैलाडीला, बैलाडीला की पहाड़ी में उत्खनन कर रही है एनएमडीसी। बैलाडीला कहां है? दंतेवाड़ा में। तो लौह अयस्क से जो आपकी सर्वाधिक राजस्व की प्राप्ति होगी किस जिले से प्राप्त होगी? दंतेवाड़ा से होगी। चूना पत्थर, चूना पत्थर, चूना पत्थर का जो सर्वाधिक भंडारण कहां पर है? अगर हम बात करें ओवरऑल जिले के हिसाब से तो वो है बलौदा बाजार। बलौदा बाजार में सर्वाधिक सीमेंट फैक्ट्री है। सीमेंट फैक्ट्री में कच्चा माल के रूप में उपयोग किया जाता है आपके चूना पत्थर को। तो चूना पत्थर जो है आपका, इससे सर्वाधिक जो राजस्व की प्राप्ति होती है वो होती है बलौदा बाजार से। बाक्साइट, बाक्साइट से जो सर्वाधिक राजस्व की प्राप्ति होती है वो है आपके बलरामपुर, और टीन से जो सर्वाधिक खनिज राजस्व की प्राप्ति होती है वो होती है आपके दंतेवाड़ा से, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, खनिज उत्पादन, खनिज उत्पादन में भागीदारी। खनिज उत्पादन में अगर हम भागीदारी की बात करें तो कोयला, देखिए खनिज उत्पादन में छत्तीसगढ़ का भारत में योगदान, यानी कि जो उत्पादन हो रहा है, अभी तो हम पिछला जो परसेंटेज देखे वो भंडारण का था, ये उत्पादन का। देखिए देश में उत्पादित होने वाले कुल कोयले का इक्कीस दशमलव इक्कीस दशमलव शून्य नौ प्रतिशत कोयले का उत्पादन हमारे छत्तीसगढ़ से होता है। देखिए दो अलग अलग वर्ड है, एक है भंडारण, भंडारण जिसे आप डिपॉजिट कहते हैं, और दूसरा है उत्पादन, ठीक है, जिसे आप प्रोडक्शन कहते हैं। ठीक, तो भंडारण और उत्पादन अलग अलग है। भंडारण का मतलब इतने खनिज मौजूद है, इतनी मात्रा में खनिज आपका मौजूद है, और उत्पादन के मतलब इस साल में हमने कितने सारे उस खनिज का उत्पादन किया, उसे खोद करके निकाला। ठीक है, तो ये होता है उत्पादन। तो देश में आपके कुल उत्पादित कोयले का 21.09% कोयला हमारे छत्तीसगढ़ से उत्पादित हुआ। लौह अयस्क की बात करें तो देश में उत्पादित कुल लौह अयस्क का 17.61% आपका लौह अयस्क छत्तीसगढ़ से उत्पादित हुआ। चूना पत्थर, देश में उत्पादित कुल चूना पत्थर का 11.70% चूना पत्थर छत्तीसगढ़ से उत्पादित हुआ। देश में उत्पादित कुल बॉक्साइट का 3.57% बॉक्साइट हमारे छत्तीसगढ़ से उत्पादित हुआ। और देश में उत्पादित कुल टीन अयस्क का 100% टीन हमारे छत्तीसगढ़ से उत्पादित हुआ। देखिए, भारत के अन्य राज्यों में भी टीन का भंडारण है, लेकिन किसी भी राज्य में टीन का उत्पादन नहीं होता। एकमात्र हमारा राज्य है छत्तीसगढ़ जिसमें केवल टीन का उत्पादन होता है। टीन के उत्पादन में अग्रणी 100% टीन का उत्पादन छत्तीसगढ़ में होता है पूरे भारत भर में। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना। अब देखिए मुख्य खनिज और गौण खनिज, जैसे मैंने आपको बताया मुख्य खनिज क्या होता है, गौण खनिज क्या होता है। हम जितने भी प्रोडक्शन देख रहे हैं सभी मुख्य खनिज का देख रहे हैं। तो मुख्य खनिज का मतलब सरकार को प्राप्त होने वाले कुल राजस्व में पंचानवे प्रतिशत जो राजस्व है वो मुख्य खनिजों को बेच करके मिलता है, जबकि मात्र पांच प्रतिशत इतना सा हिस्सा आपका केवल गौण खनिजों से प्राप्त होता है सरकार को। ठीक, इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है मुख्य खनिजवार राजस्व के आधार पर क्रम 2020-21 मैक्सिमम टू मिनिमम। यानी कि अगर हम बात करें ये मुख्य खनिजवार राजस्व यानी कि सरकार को जो राशि प्राप्त हुई खनिजों से, ये राशि जो है ये लाख रुपए में है, उसके आधार पर सरकार को जो है सर्वाधिक राशि प्राप्त हुई कोयला से। यह नीचे डिजिट देखिए, डिजिट याद करने की जरूरत नहीं है, लेकिन कई बार सीक्वेंस अरेंजमेंट जमाने के लिए दे देता है। सर्वाधिक जो सरकार को राजस्व प्राप्त हुई वो हुआ कोयला से, कोयला के बाद राजस्व प्राप्त हुआ यानी कि कोयले के बाद सर्वाधिक सरकार को जो इनकम हुई वो हुई लौह अयस्क को बेचकर, उसके बाद सर्वाधिक हुआ चूने को, चूने के बाद है बॉक्साइट, बॉक्साइट के बाद है टीन। तो ये सरकार को जो है आपके खनिज राजस्व के आधार पर यानी कि आपके खनिज को बेच करके जो इनकम हो रही है उसके आधार पर सीक्वेंस है। सर्वाधिक कोयला, लौह, उसके बाद लौह अयस्क, उसके बाद चूना पत्थर, चूना पत्थर के बाद बॉक्साइट और बॉक्साइट के बाद है टीन। इसमें जो नीचे तरफ राशि, राशि याद कर सकते हो, ठीक है, नहीं भी याद करेंगे तो भी चलेगा, ठीक है, उतना इस राशि पे फोकस मत कीजिएगा, उतना क्वेश्चन इससे नहीं बनता, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ खनिज विकास निगम CMDC, Chhattisgarh minerals development corporation. इसका गठन कब हुआ? 7 जून 2001 को इसका गठन हुआ। अब इस सीएमडीसी के अंतर्गत संचालित परियोजनाएं कौन कौन सी है, यानी कि इस ये जो आपका सीएमडीसी, सीएमडीसी जो है ये अलग अलग परियोजनाओं के तहत आपके खनिजों का उत्खनन करता है, ठीक है।
इसके जो है कुछ आपकी पट्टियां स्वीकृत है। ये एक बार का प्रश्न पूछा गया था कि छत्तीसगढ़ खनिज विकास निगम के अंतर्गत कुल कितनी परियोजनाएं संचालित है, तो पहले यही ध्यान रख लीजिए कि टोटल जो है पांच परियोजनाएं संचालित है। पांच परियोजनाएं कौन कौन सी, देखिए एक है कोयला, दूसरा लौह अयस्क, तीसरा बाक्साइट, चौथा कोरंडम और पांचवा है कैसेटराइट। कैसेटराइट जो कि टीन का एक अयस्क है, ठीक है, इस कैसेटराइट की चट्टानों से ही टीन प्राप्त किया जाता है। तो देखिए एक साल का प्रश्न बना था कि सीएमडीसी यानी कि छत्तीसगढ़ खनिज विकास निगम के अंतर्गत हमारे प्रदेश में कुल कितनी परियोजनाएं संचालित है, तो कितनी परियोजनाएं है, पांच परियोजनाएं संचालित है इस सीएमडीसी के अंतर्गत, ठीक। अब प्रश्न कैसे पूछेगा कि निम्नलिखित में से कौन सी एक परियोजना आपके छत्तीसगढ़ खनिज विकास निगम के अंतर्गत संचालित नहीं है। उसमें देगा कोयला देगा, लौह अयस्क देगा, बाक्साइट देगा और एक दे देगा चूना पत्थर, ठीक है। तो यहां पर ध्यान दीजिएगा, यहां केवल पांच परियोजनाएं ही संचालित है। कौन कौन सी? कोल परियोजना, लौह अयस्क परियोजना, बाक्साइट परियोजना, कोरंडम परियोजना और कैसेट्राइट परियोजना। जैसे कोल परियोजनाओं के अंतर्गत जो स्वीकृत खनि पट्टी है, खनि पट्टी यानी कि खनिज उत्खनन करने के लिए जो क्षेत्र अलॉट किया गया है, पट्टा दिया गया है, तो कुल जो है एक खनि पट्टी स्वीकृत है जो कि कोरबा जिले में स्थित केरवा, केरवा, केरवा जो है ये एक कोयला भंडारित क्षेत्र है, केरवा कोल लिमिटेड ये जो है इसके अंतर्गत संचालित है। दूसरा है लौह अयस्क परियोजना, इसके अंतर्गत टोटल तीन खनि पट्टी स्वीकृत है। कौन कौन से? दंतेवाड़ा का बैलाडीला, कांकेर का आरी डोंगरी और कवर्धा का कबीरधाम। ये देखिए इसमें जो आपको जो स्टार लगा हुआ है, जैसे कि ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये जो आपका स्टार है ये एलओसी कार्यवाही विचाराधीन है, यानी कि अब ये प्रोसेस में है, यहां पे उत्खनन हो नहीं रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका बाक्साइट। बाक्साइट के अंतर्गत आपके टोटल 10 खनि पट्टी स्वीकृत है, सरगुजा में 6, कबीरधाम में 2, बलरामपुर में 1 और जशपुर में 1। वैसे ही कोरंडम परियोजना के अंतर्गत तीन खनि पट्टी स्वीकृत है, वो है आपके बीजापुर के कुचनूर में ही तीनों के तीनों मौजूद है। और नेक्स्ट है आपका कैसेटराइट। कैसेटराइट के अंतर्गत टोटल चौदह खनि पट्टी स्वीकृत है जो कि बस्तर के जगदलपुर में है। तो इसे याद रखना है, ये क्वेश्चन बना हुआ है और इससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका Chhattisgarh copper limited. Chhattisgarh copper limited, आप पढ़ते आ रहे हैं कि छत्तीसगढ़ में कॉपर का भंडारण नहीं है, कॉपर यानी कि तांबा, लेकिन देखिए हमारे प्रदेश में कुछ स्थानों पर कॉपर का भंडारण होने के प्रमाण मिले हैं, ध्यान दीजिएगा। अब जो है छत्तीसगढ़ में आपका वर्ष 2018 में ही 21 मई 2018 को छत्तीसगढ़ कॉपर लिमिटेड की स्थापना की गई थी और इसकी स्थापना, इसका जो मुख्यालय है ये दुर्ग जिले के भिलाई शहर के सेक्टर फाइव में इसका मुख्यालय मौजूद है। ये जो है आपका छत्तीसगढ़ खनिज विकास निगम यानी कि सीएमडीसी तथा हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड, ठीक है, HCL Hindustan copper limited, दोनों का संयुक्त उप, उपक्रम है आपका छत्तीसगढ़ कॉपर लिमिटेड, ठीक है। दोनों का संयुक्त उपक्रम क्या है? दोनों का संयुक्त उपक्रम है छत्तीसगढ़ कॉपर लिमिटेड। अब देखिए ये जो है इसमें इस कंपनी के अंतर्गत 76% हिस्सेदारी यानी कि सर्वाधिक हिस्सेदारी जो है ये हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड का है, मात्र 24% हिस्सेदारी जो है ये सीएमडीसी यानी कि छत्तीसगढ़ मिनरल्स डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन का है। इसमें देखिए, इसमें प्रस्तावित क्या है, छत्तीसगढ़ राज्य के अंतर्गत कॉपर खनिज की खोज हेतु हीदर और बोदल दो क्षेत्र है, हीदर और बोदल को जेवी कंपनी के नाम पर आरक्षित किया गया है। देखिए इसका जो है ये हीदर और बोदल ये आपके आ, हमारे प्रदेश में जो है मुख्यतः आपका कॉपर जो है राजनांदगांव वाले क्षेत्र में मिल रहा है, ठीक है। इसका आपका हीदर और बोदल मैंने पिछले साल ही पढ़ाया था, नीचे कमेंट करके बताइएगा हीदर और बोदल दोनों के दोनों जो आपका खनिज है ये कहां पर, ये जो खनिज, ये जो कॉपर भंडारी क्षेत्र है ये किस जिले में स्थित है, ठीक है। यहाँ पे शायद आपके इकोनॉमिक सर्वे में मैंने यहाँ पर भी एक बॉक्स बना करके इसे लिखा है, ठीक। एग्जैक्ट मेरे को याद नहीं आ रहा है कि हीदर और बोदल दोनों स्थान कहाँ पर है और मैं जबरदस्ती गलत बता करके आप लोगों को कंफ्यूज नहीं करना चाहता, ठीक है। मेरे को अभी एट that time ये चीजें याद नहीं है, ठीक। देखिए विशेष देखिए, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जेएसआई ने प्रदेश में तीन जिले राजनांदगांव, सरगुजा और बस्तर, इन तीन क्षेत्र में जो है आपके तांबा होने के प्रमाण दिए हैं। क्या है? तांबा, कॉपर होने के प्रमाण मिले हैं आपके राजनांदगांव, सरगुजा और बस्तर वाले क्षेत्र में। अब देखिए खनन तथा उत्खनन क्षेत्र का जीएसडीपी में भागीदारी वितरण स्थिर कीमत 2011-12 के आधार पर यहां पर जो है अलग अलग ईयर दिए गए हैं, अलग अलग ईयर दिए गए हैं और यहां पर कितनी वृद्धि दर्ज की गई उस पर्टिकुलर ईयर में और उस पर्टिकुलर ईयर में भागीदारी क्या रही खनन तथा उत्खनन क्षेत्र का। और देखिए दो बार ये क्वेश्चन बना है, ठीक है। ये पूरा टेबल आपको ध्यान देना है, एग्जैक्ट नहीं पूछता लेकिन हां ये पूछेगा कि निम्नलिखित में से किस वित्तीय वर्ष में आपके खनन तथा उत्खनन क्षेत्र की भागीदारी ऋणात्मक दर्ज की गई। अगर आप देखेंगे तो 2015-16, 2019-20 और 2020-21 इसमें जो है खनन तथा उत्खनन क्षेत्र की भागीदारी ऋणात्मक दर्ज की गई। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। या फिर आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि निम्नलिखित में से किस वित्तीय वर्ष में खनन तथा उत्खनन क्षेत्र की भागीदारी सर्वाधिक रही, सॉरी आपके प्रतिशत वृद्धि सर्वाधिक रही। ये जो है आपकी प्रतिशत वृद्धि है, ठीक है, यहां शायद मैंने गलत बोल दिया है। खनन तथा उत्खनन क्षेत्र का निम्नलिखित में से किस वित्तीय वर्ष में प्रतिशत वृद्धि दर जो है ऋणात्मक रही पूछा जाए तो 2015-16, 2019-20 और 2020-21 में प्रतिशत वृद्धि दर ऋणात्मक रही। अगर प्रश्न पूछा जाएगा कि निम्नलिखित में से किस वित्तीय वर्ष में आपका खनन तथा उत्खनन क्षेत्र का प्रतिशत वृद्धि सर्वाधिक यानी कि मैक्सिमम रहा तो किसमें रहा आपका 2021-22 में 17.23%, ठीक। तो ये ऐसे क्वेश्चन बन रहे हैं। अगर मैक्सिमम ऋणात्मक किसमें रहा तो मैक्सिमम ऋणात्मक जो है ये रहा आपका कब, 2020-21 में। कारण क्या था, इस समय लॉकडाउन लगा हुआ था। और मैक्सिमम पॉजिटिव कब रहा, ये रहा आपके 2021-22 में।
ठीक है, 2021-22 में ये पॉजिटिव रहा। अगर हम प्रतिशत भागीदारी की बात करें तो प्रतिशत भागीदारी सर्वाधिक किस वर्ष में दर्ज की गई, तो प्रतिशत भागीदारी सर्वाधिक दर्ज की गई है 2018-19 में, ग्यारह दशमलव छह दो प्रतिशत, छह दो प्रतिशत ये सर्वाधिक भागीदारी दर्ज की गई है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। ये टेबल इंपॉर्टेंट है क्योंकि पिछले 2-3 साल से मैं देखते आ रहा हूं कि इससे क्वेश्चन बन रहा है। ये प्रतिशत वृद्धि का है, सेकंड कॉलम, सेकंड रो और थर्ड रो जो है ये प्रतिशत भागीदारी का है। तो मैक्सिमम और मिनिमम कब रहा, कितना रहा, इसे जो है एक नजर में थोड़ा ध्यान रखिएगा। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कोल इंडिया वार्षिक प्रतिवेदन 2020-21। ये भी आपको इकोनॉमिक सर्वे में नहीं मिलेगा। देखिए, छत्तीसगढ़ में कोल इंडिया की सहायक कंपनी है SECL, South Eastern Coalfield Limited, जिसने वित्तीय वर्ष 2020-21 में कोयले के उत्पादन में यह शीर्ष स्थान पर रहा, यानी कि कोयले के प्रोडक्शन में यह पहले स्थान पर रहा। देखिए, पूरे भारत में जो कोयले का कोयले का जो उत्खनन करती है वो कंपनी है आपके कोल इंडिया। कोल इंडिया की जो सहायक कंपनियां हैं वो अलग अलग स्टेट में कोयले का उत्खनन करती है। सहायक कंपनी जिन्हें सब्सिडरी कंपनी कहा जाता है, जैसे कि SECL, MCL, NCL, CCL, WCL, ECL, BCCL, ये सभी के सभी आपके कोयला उत्खनन करने वाली कंपनी है जो कि कोल इंडिया की सहायक कंपनी है। मेन कंपनी कौन है? कोल इंडिया, जो कि केंद्र सरकार की, सेंट्रल गवर्नमेंट की अधिकृत कंपनी है। ठीक है, केंद्र सरकारी कंपनी है जो कि भारत के अलग अलग राज्यों में कोयला उत्खनन का कार्य करती है। जैसे कि ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड, ये जो है आपके पश्चिम बंगाल में कोयले का उत्खनन करती है। आ, ये, ये देखिए, आपका जो ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड है इसका क्या फुल फॉर्म है? ईसीएल। ठीक, वैसे ही Bharat coking coal limited BCCL, ये झारखंड में जो है कोकिंग कोयले का उत्खनन करती है। सीसीएल सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड जो कि झारखंड में कोयले का उत्खनन करती है। डब्ल्यूसीएल यानी कि वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड जो कि नागपुर महाराष्ट्र में कोयला उत्खनन का कार्य करती है। SECL South Eastern Coalfield Limited जो कि छत्तीसगढ़ बिलासपुर में इसका हेडक्वार्टर है, ये सभी हेडक्वार्टर का नाम है, ठीक है। और आपका नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड जो कि मध्य प्रदेश सिंगरौली में इसका हेडक्वार्टर है, ये मध्य प्रदेश में कोयला उत्खनन का कार्य करती है। और महानदी कोलफील्ड लिमिटेड एमसीएल जो कि उड़ीसा में कोयला उत्खनन का कार्य करती है और इसका हेडक्वार्टर है आपके संबलपुर में। तो ये सभी के सभी आपके कोल इंडिया की सब्सिडरी कंपनी है जो कि भारत में कोयले का उत्खनन करती है। <coughs> ठीक है, सॉरी। देखिए, अगर हम बात करें वित्तीय वर्ष 2020-21 की, तो वित्तीय वर्ष 2020-21 में हमारे छत्तीसगढ़ में मौजूद कोल इंडिया की subsidiary company SECL South Eastern Coalfield Limited ने सर्वाधिक कोयले का उत्पादन किया है। कोल इंडिया की सहायक कंपनी, ये सभी के सभी सहायक कंपनियों में से सर्वाधिक कोयले का प्रोडक्शन हमारे छत्तीसगढ़ में मौजूद SECL South Eastern Coalfield Limited ने किया है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना है। ठीक, चलिए, तो यहां खत्म होता है आपका छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 का अध्याय 9 खनिज संसाधन।
आज के लिए इतना ही। किसी प्रकार का डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और हाँ, हमारा छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण और आपका Chhattisgarh half yearly current affair magazine दोनों को दोनों मार्केट में अवेलेबल है, आप मार्केट से जाकर के ले सकते हैं। नीचे जो है आपके बुक डिपो के नाम भी आपको स्क्रीन पे शो हो रहे होंगे, उनके कॉन्टैक्ट नंबर भी शो हो रहे होंगे। यहां तक कि आप हमारे CGPSC e-pathshala के मोबाइल ऐप में भी जाकर के बुक को ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। बुक आपको होम डिलीवर कराई जाएगी। ठीक है, चलिए।